डालडा। और अब हमारा वो सेगमेंट शुरू हो चुका है जहाँ पर कभी डिबेट होती है तो कभी स्पीच होती है और हमें अपना सेमीफाइनलिस्ट मिल जाता है। लेकिन आज होने वाली है manzar nigari. हम हर हफ्ते इतवार, पीर और मंगल के रोज़ चार कंटेस्टेंट्स लेकर आते हैं और चार कंटेस्टेंट्स आपस में कम्पीट करते हैं। नब्बे सेकंड का वक्त उनके पास होता है हमारे जजेस को इम्प्रेस करने का और उसी तरह आज हमारे पास चार कंटेस्टेंट हैं और वो आपस में कम्पीट करेंगे और कोई एक कंटेस्टेंट आज जाएगा हमारे सेमीफाइनल्स में। उसके अलावा जो सेमीफाइनल्स है वो होंगे बाईसवें और तेईसवें बाईसवें और तेईसवें रोज़े को। और आज जो कंटेस्टेंट जीतेगा उसको जाएगा रॉयल फन क्लब की तरफ से पच्चीस हज़ार का वाउचर। और आज का जो टॉपिक है अली भाई वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है।
बिल्कुल जी, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है, वो है गंवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी। गंवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी और यकीनन हमें ज़रूरत है। आज हमारे साथ सबा फैसल साहिबा भी मौजूद हैं और हम भी कोशिश कर रहे हैं। टॉपिक तो हमारा थोड़ा सा अलग है, लेकिन अगर मैं एक छोटा सा पॉइंट निकालना चाहूँ तो वो ये है कि हमें अपने जो सीनियर्स हैं उनसे जो चीज़ें हम सीखते हैं उनको हमेशा अपने जहन में और अपने दिल में बिठा लेनी चाहिए। और ये आज हमारा जो टॉपिक है, देखते हैं कि इस पे गुफ्तगू का क्या अंदाज़ लेकर हमारे कंटेस्टेंट आए हैं।
बिल्कुल, और हमारे जो रनर अप्स होंगे उनके साथ जाएंगे माहियार बाय इरम ज़िया की तरफ से बहुत ही खूबसूरत जोड़े, मास जी की तरफ से बहुत खूबसूरत जोड़े और हरबियन की तरफ से amazing gift hampers. Last two weeks के सेमीफाइनलिस्ट के नाम मैं बता देती हूँ: अब्दुल रहमान, सवेरा सईद, इरम हमीद, <clears throat> शाहजनान असद, जवेरिया और मलाइका कुरैशी। और अब अली भाई हम बुलाते हैं अपने पहले कंटेस्टेंट को,
बिल्कुल जी, उनका नाम है अब्दुल रहमान। आज हमारे साथ अब्दुल रहमान,
मोहम्मद आसिम बिलाल।
आसिम बिलाल भी हैं हमारे साथ। ठीक है, आसिम बिलाल।
मोहम्मद आसिम, आपके पास नब्बे सेकंड का वक्त है हमारे जजेस को इम्प्रेस करने का। बिस्मिल्लाह।
मीनारा दिमिश्क से गूंजने वाली आज़ान और फलमूरियाती कधा के मिसदाक घोड़ों के टापों से उड़ती चंगारियाँ कभी आलम कुफ्र पर इस्लाम और मुसलमानों की हैबत का बायस हुआ करती थी। सदर आली वकार, यही वजह थी कि दश्त तो दश्त दरिया भी तस्खीर। यही वजह थी कि महल्लात कुर्तबा से लेकर दिल्ली के लाल किला तक बगदाद की पुरशिको इमारात से लेकर आगरा के ताजमहल तक मुसलमानों की हुकूमत इनके इल्म हुनर और मिल्ली यकजहती का तोती बोलता था। लेकिन फिर इक्कीसवीं सदी का आगाज़ हुआ, गवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी और हमारे ज़वाल का दौर शुरू हो गया कि हमारी तलवारें ग़ुलामी के अक्द में बंदी फ़कत महल्लात अमारात में रक्स के काम आई। वादी जन्नत नज़ीर कश्मीर जहन्नुम में डूब गई। सरज़मीन अंबिया फ़लस्तीन, इराक और शाम से इंसानियत के चालीसवें की नवाएं बुलंद हुई। अलकुदस लहू में भीगा फरियाद करता रहा। किस्सा मुख्तसर, तमाम उम्मत मुस्लिमा अलमदद अलमदद पुकारती रही और हम लोग फरियाद रसी करने से पहले दाढ़ी की मिकदार, पगड़ी के रंग और आमीन की आवाज़ को जानते रहे कि गवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी, सुरैया से ज़मीं पर आसमान ने हमको दे मारा।
शुक्रिया, बहुत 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 शुक्रिया। Thank you Asim, बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरे कंटेस्टेंट हमारे पास इस वक्त हैं मोहम्मद वकार।
मोहम्मद वकास,
मोहम्मद वकास,
नब्बे सेकंड का आपके पास वक्त है, बिस्मिल्लाह।
गवा दी, एक मिनट।
चलें, आपका टाइम शुरू होता है अब।
गवा दी हमने गवा दी हमने जो इसलाफ से मीरास पाई थी।
हिम्मत करें, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है।
गवा दी हमने जो मीरास गवा दी हमने जो इसलाफ से मीरास पाई थी, सुरैया से सुरैया से ज़मीं पे हम आस, आसमान ने हमें दे मारा। नहीं हो रहा यार।
अच्छा वकास, मैं आपको थोड़ी देर का टाइम देती हूँ, आप तशरीफ़ रखें, हम आपको फिर लास्ट में बुलाएंगे।
जी।
हम बुला रहे हैं अपने अगले कंटेस्टेंट को, लारेब वज़ीर। लारेब वज़ीर, आपके पास नब्बे सेकंड का वक्त है।
ये यरूशलेम है जिसमें चंद हवारी आगे आते हैं और उनमें से एक सवाल करता है कि तुम में से मसीह कौन? तो सवाल के जवाब में वो ऐलान कि बेशक हर एक ने अपनी सलीब खुद उठानी है। तो क्रिस का बलिदान, यसू की सलीब, हुसैन इब्ने अली हो या दजला का किनारा, वो ये जानते थे जो अहले शर्म थे ज़ेरे ज़मीं जा चुके। मगर सदर अली वकार, हमारी बात कौन सुनता है? हमारी तो तब भी ना सुनी गई थी जब चंद डॉलर अपनी जेबों में डालने के एवज़ अपनी असमतें बिछा दी गई थी।
हमारी तो तब भी ना सुनी गई थी जब घर के दालान में गाड़ियां खड़ी करने के सदके अपना रावी तरबेला उनकी छानियों में तकसीम कर दिया गया कि हमारी कौन सुनता है। हमारी तो तब भी ना सुनी गई थी जब वजीरों की बस्ती वजीरिस्तान को मौत की वाहिद रोशनी बना दिया गया था कि गवा दी हमने जो इस्लाम से पाई थी मीरास, वो खुददारी, वो ईमानतदारी, वो दयानतदारी, वो इंसाफ गवा दिया हमने। कि सदर अली वकार, तकरीरों के अंदर शोला बयानी एक तरफ, कश्मीर की बेटियों की असमत एक तरफ, मेरा रावी प्यासा, मेरा दजला खामोश, मेरा सिंध सिंधुदेश शनाख्त मांगता है। अगर इस ऐवान के अंदर गैरत का एक खाना भी बाकी है तो मेरी कान खोल कर सुनो। न राह, न मंजिल, न दरो दीवार, ये कर्बो बला के मुसाफिर अब भी मरने वाले हैं। मेरा हरीफ नैवार सीख आया, मैं कैसे कह दूं मेरे जख्म भरने वाले हैं, मेरे जख्म भरने वाले हैं। शुक्रिया।
शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया लारेब। और वक़ार हैदर ज़ैदी हमारे साथ जो है चौथे कंटेस्टेंट आज मौजूद हैं। जी बिस्मिल्लाह।
इंसान बेहसी का चलन बेचने लगे, रेशम जो बेचते थे कफन बेचने लगे, कुछ बागबां बहारे चमन बेचने लगे, जब कुछ न बिक सका तो वतन बेचने लगे, जब कुछ न बिक सका तो वतन बेचने लगे। जनाब वाला, एक जानिब तो मेरे सामने वो किरदार है कि जिनके किरदार की मिसालें ये ज़माना दिया करता है, तो दूसरी जानिब वो मुसलमान है कि जिसको दहशतगर्द का लक़ब मिलता है। एक जानिब तो मेरे सामने वो किरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा है कि जो कचरा फेंकने वाले की दूसरे दिन अयादत पर जाते थे, तो आज दूसरी जानिब वो मुसलमान है जो एक दूसरे के खिलाफ साजिशें कर रहा है।
सल्लल्लाहु
एक जानिब तो मेरे सामने वो किरदार हैदर कर्रार है जो जंग खैबर पर वापसी पर सारा माल दुनिया गरीबों में बांट कर खाली हाथ घर में जाता है, तो दूसरी जानिब मेरे सामने ये आज का हुक्मरान है जो गरीब की मेहनत की कमाई से अय्याश बनता जा रहा है। अफसोस होना तो ये चाहिए था कि ये कौम जो मोहम्मद मुस्तफ़ा की कौम है, इसने पूरी दुनिया पर छा जाना था।
सल्लल्लाहु
ये हैदर कर्रार के पैरोकार हर मैदान में आगे रहते, मगर अफसोस अफसोस आज हर मैदान में पीछे हैं। आज हमारे फन का कुआं खाली पड़ा हुआ है। अरे हम तो वो थे जिनके बहत्तर हजारों पर भारी थे, हम तो वो थे जिनका रोना अर्श को हिला देता था, हम तो वो थे जिनके आंसू फरिश्तों को रुला देते थे, हम तो वो थे जिनके आंसू इस कायनात को मुअत्तर कर देते थे। सदर अली वकार, बात ये नहीं है कि हम कहते फिरे हम मुस्तफ़ा के चाहने वाले हैं, हम मुर्तज़ा के चाहने वाले हैं। बात तो तब है कि जब हमारे किरदार ऐसे हो तो दुनिया देख कर कहे देखो ऐसे होते हैं मुस्तफ़ा के चाहने वाले, ऐसे होते हैं हैदर के चाहने वाले कि गवा दी हमने जो इसलाफ से मिरास पाई थी। बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
और अब हम पूछते हैं मोहम्मद वकास से। वकास, क्या आप तैयार हैं? मोहम्मद वकास, क्या आप तैयार हैं?
आप वॉकआउट करना चाहते हैं?
नहीं,
वॉकआउट करना चाहते हैं, ठीक है, best of luck.
चलें, लेकिन बेस्ट ऑफ लक। तो जी हम एक काम करते हैं कि अपने जजेस से पूछते हैं कि तीनों कंटेस्टेंट्स ने आज कैसे परफॉर्म किया। जी शेरी भाई।
जी आ, मेरे हिसाब से तीनों आज बहुत अच्छे थे और तीनों ने बहुत अच्छा पढ़ा, लेकिन बज़र का एक तो टाइम हमें देखना होता है कि किसने जल्दी उसको वाइंड अप किया, क्लोज़ किया, और अप एंड डाउन्स कैसे थे, तकरीर का इब्तिदा कैसे की, उसके बाद उसमें अपना कैसे लफ्ज़ों के साथ जहाँ जोश आना था या जहाँ, तो मेरे हिसाब से जो सबसे बेहतर जो मुझे लगे वो वक़ार हैदर ज़ैदी, जिन्होंने आखिर में पढ़ा।
सही,
Waqar Haider Zaidi,
जी।
ठीक है,
ठीक।
अच्छा, माशाअल्लाह आज मुकाबला इस हिसाब से सख्त था कि manzar nigari सबने अच्छी की। जो हमारे भाई सबसे पहले आसिम बिलाल साहब आए थे, तलफ़्फ़ुज़ उनका मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा कि तलफ़्फ़ुज़ पर मेहनत कर सकते हैं और बेहतर अंदाज से, अंदाज़ बयां भी बहुत खूबसूरत था। और लेकिन जिस तरह हमारी बहन लारे वज़ीर थी, उनका अंदाज़ बयान बहुत खूबसूरत था, बहुत अच्छे अंदाज़ में, और कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई था।
हम्म,
लेकिन जो क्योंकि विनर एक ही चुनना है, तो आज हम सबकी मैं मैं भी उसी तरफ जाऊंगा कि वक़ार हैदर ज़ैदी ने जिस अंदाज़ से हम की तकरार की और जो उसका जो अंदाज़ बयान था और जो कॉन्फिडेंस लेवल था वो बहुत खूबसूरत था माशाअल्लाह।
हम्म हम्म
तो मेरी तरफ से भी।
ज़बरदस्त।
सबा फैसल साहिबा से भी पूछना चाहेंगे कि आप क्या कहेंगी?
<laughs> आ, बिल्कुल जी, इन्होंने बहुत अच्छा एक तज्ज़िया पेश किया। आ, बिल्कुल मैं आपकी बात को सेकंड करती हूँ कि तलफ़्फ़ुज़ पर मेरे ख़्याल में तवज्जो देने की ज़रूरत है। जो हमारे फर्स्ट वाले आ, जिन्होंने बोला तोती बोलता है तो तूती बोलता है, और भी बहुत सारे अल्फाज थे, लेकिन अंदाज़े बयां ठीक था उनका।
हम्म हम्म
और जो हमारी ख़ातून हैं उनका भी जोश और जज्बा बहुत अच्छा रहा, लेकिन इन दोनों के साथ मैं भी मुत्तफ़िक हूँ कि विनर
वकार,
वक़ार हैदर,
वक़ार हैं। बिल्कुल
वकार हैदर ज़ैदी। तो वकार बहुत बहुत मुबारक हो आप के लिए। हमारे पास है रॉयल फन क्लब की तरफ से 25,000 रुपीज़ का वाउचर्स और हमारे जो आ, बाकी के कंटेस्टेंट्स हैं उनके साथ हमारे गिफ्ट हैम्पर्स भी जाएंगे। उसके अलावा मैं कहना चाहूँगी मोहम्मद वकास को कि आप अपना कॉन्फिडेंस लूज़ नहीं कीजिए, आपके पास परसों तक का भी टाइम है। अगर आप और मज़ीद प्रिपरेशन करके आना चाहते हैं आप परसों हमें ज्वाइन कर सकते हैं और मैं चाहूँगी कि आप हमें ज्वाइन करें। और वकार मैं चाहूँगी कि आप आएँ और ये 25,000 का वाउचर मैं चाहूँगी सब आप आप इनके लिए हैंड ओवर करें।
सबा आपा आपके हाथ से जाएंगे तो अच्छा लगेगा ये।
ये वैसे थोड़ा सा भारी है। <laughs> रॉयल फन क्लब की तरफ से जी वकार को पच्चीस हज़ार रुपये का वाउचर, बहुत बहुत मुबारक हो। और जो हमारे फाइनलिस्ट होंगे, जो फिनाले विनर होगा, उसको जाएगी समर समर रस की तरफ से एक मोटर बाइक। बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत।